नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर एल्गो क्रैब के इस वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त परवीन राणा और आज के इस वीडियो में मैं सबसे पहले आपको कुछ दिखाऊंगा और उसके बाद आपको उसके बारे में बताऊंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, आप एक मार्केट वॉच खुली हुई है, कुछ सिंबल्स यहाँ पर आप देखने को मिल रहे होंगे। मान लीजिए एस बी I का सिंबल है और मैं एस बी I के सिंबल में बाय का ऑर्डर डालता हूँ, एम आई एस करता हूँ, पाँच क्वान्टिटी डालता हूँ और प्लेस ऑर्डर कर देता हूँ। तो जैसे मैं ऑर्डर प्लेस करूँगा, मेरा ऑर्डर यहाँ पर प्लेस हो गया। और अब मैं आपको एक चीज़ दिखाऊंगा कि ये ऑर्डर सिर्फ मेरे अकाउंट में नहीं गया, ये मेरे अलावा भी काफ़ी अकाउंट्स में गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक अकाउंट मैंने खोल रखा है, ठीक है। इस पर ऊपर आप नीलेश नाम देख सकते हो और ये ऑर्डर देख सकते हो, ये लगा है एक बज के पाँच मिनट छियालीस सेकंड पे। उसके अलावा दूसरा अकाउंट खोलता हूँ मैं, इसका महेश रावत नाम है और इसके अगर आप देखते हो ऑर्डर बुक में तो आपको दिखेगा एक बज के पाँच मिनट छियालीस सेकंड पे ऑर्डर यहाँ पर भी है। उसके अलावा यहाँ पर एक और अकाउंट खोलता हूँ मैं, इसमें भी आप अगर देखेंगे एक बज के छियालीस मिनट, ठीक है, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं एक बज के पाँच मिनट और सैंतालीस सेकंड है। तो यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा एक सेकंड लगेगा। अगर आपके पास पचास भी अकाउंट है तो भी आपका ट्रेड ऑटोमेटिकली हो जाएगा सारे के सारे अकाउंट में। और जो मैं आपको दिखा रहा था दोस्तों, ये है ट्रेड कॉपियर, यानी कि एक अकाउंट से सारे के सारे अकाउंट्स में ट्रेड किस तरीके से कॉपी करनी है, ये उसका एक एग्जाम्पल है, ठीक है। तो अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ कि अगर मैं यहाँ पर इनका अकाउंट देखता हूँ मिस्टर भारत भूषण का, तो ये आपका angel broking का अकाउंट है, ठीक है। वहीं अगर मैं आपको दिखाता हूँ ये दूसरा अकाउंट महेश रावत का, तो ये इनका अकाउंट alice blue का अकाउंट है। इसके अलावा अगर मैं आपको ये नीलेश का अकाउंट दिखाता हूँ तो ये अकाउंट जो है वो zerodha का अकाउंट है और जो मैंने ऑर्डर प्लेस किया है वो मैंने किया है alice blue के अकाउंट से। तो यानी कि चाहे अकाउंट आपका एलिस का हो, zerodha का हो, एंजल का हो, किसी भी ब्रोकर का अकाउंट हो जो हमारे हमारे प्लेटफॉर्म के साथ अटैच्ड है, उनका ट्रेड ऑटोमेटिकली हो सकता है हमारे प्लेटफॉर्म के थ्रू बिना किसी डिले के। अब मैं आपको बताता हूँ इन दोनों होता कैसे है, ये कैसे होता है। तो सबसे पहले जो अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हो ये है मास्टर अकाउंट। मास्टर अकाउंट में आपको कुछ इस तरीके के टैब्स मिलते हैं, जैसे ऑथेंटिकेशन, माई क्लाइंट्स, उसके अलावा ट्रेड हिस्ट्री, उसके अलावा मार्केट वॉच, उसके अलावा ऑर्डर बुक, ट्रेड बुक और अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा कि जो माई क्लाइंट का सेक्शन है उसमें आपको एक रिक्वेस्ट का सेक्शन दिख रहा है और उसके नीचे क्लाइंट का सेक्शन दिख रहा है। तो यहाँ पर ये क्लाइंट जो हैं वो मैंने लिंक किए हुए हैं, जिनमें कि एक नीलेश है, एक महेश है, एक भारत है और एक नौशाद। नौशाद का टोकन एक्सपायर्ड दिखाया, यानी कि उसने आज टोकन नहीं लिया है, तो उसका कोई भी ट्रेड बाकी के तीनों ने लिया है तो बाकी के तीनों का ट्रेड यहाँ पे जाएगा। अब अगर आप देखना चाहते हैं कि किस किस का ट्रेड गया तो आप अपने ये मास्टर अकाउंट से ही देख सकते हैं। ये देख ये देख सकते हैं आप यहाँ पर एस बी I का ये ऑर्डर दिखा रहा है, ठीक है, और ये zerodha का ऑर्डर दिखा रहा है, ठीक है, और ये एलिस का ऑर्डर दिखा रहा है। तो ये सारे के सारे ऑर्डर यहाँ पे दिखा रहा है प्रॉपर तरीके से। तो आप यहाँ पे अच्छे से देख सकते हैं कि ये सारे ऑर्डर किस तरीके से यहाँ पे आपके गए हैं, ठीक है। zerodha है आपका, एंजल है, एलिस है, सब में आपका ये अकाउंट्स में पोजीशंस को दिखा रहा है।
ठीक है, तो ये हो गया मार्केट वॉच का सेक्शन जिसमें कि आप ट्रेड डाल सकते हैं। यहाँ से कोई भी सिंबल क्रिएट करना, आपको सिंबल क्रिएट कर सकते हैं आप, नेशनल लिखेंगे और किसी का ट्रेड करना चाहते हैं, एसीसी करना चाहते हैं तो यहाँ पे एसीसी इक्विटीज़ का यहाँ पे आ रहा है, इसको आप स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पे ये नीचे आपको सबसे नीचे नीचे दिख जाएगा। ठीक है, तो अब क्या है कि यहाँ पे जो ट्रेड करना है हमें वो हम एक अकाउंट में करेंगे और वो सारे के सारे अकाउंट में ट्रेड कॉपी हो जाएगा और वो सारे अकाउंट्स में दिखेगा। यही नहीं कि नहीं, अगर आप यहाँ पर देखिए ऑर्डर बुक है, आपका ट्रेड बुक है, पोजीशन है, आप स्क्वायर ऑफ भी करना चाहते हैं तो यहाँ से स्क्वायर ऑफ भी कर सकते हैं। इस बटन को प्रेस करेंगे ट्रेड स्क्वायर ऑफ हो जाएगी। और ये हमारी नहीं है, हर एक की क्या होता है कि जो यहाँ पर हमने दो चीज़ें बनाई हैं, एक है मास्टर और एक है आपका तो जो ये नॉर्मल यूज़र का अकाउंट कुछ इस तरीके से दिखता है। तो आपको करना क्या होता है, अगर आपको मास्टर बनना है तो सबसे पहले आप अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे। क्रिएट करने के बाद यहाँ पे बिकम अ मास्टर पे आएंगे, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने से ही आपसे टू थाउजेंड रुपीज़ का चार्ज मांगेगा। चार्ज पे करने के बाद जब आप सक्सेसफुली चार्ज पे कर देंगे तो यहाँ पर आपको मास्टर की दिखने लगेगी। अभी ये ब्लैंक दिख रही है ना, जैसे ही आप पे करेंगे उसके बाद ही आपको मास्टर की दिखने लगेगी। आपको क्या करना है कि जो मास्टर की आपकी मिलेगी, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, मेरा जो अकाउंट है उसकी ये मास्टर की है। इस मास्टर की को आपको कॉपी कर लेना और जितने भी बंदे हैं आपका जिनको ट्रेड करना है या जो भी आपके अकाउंट्स हैं, अपने यार दोस्तों के अकाउंट्स हैं, उनमें यहाँ पे आके वेरीफाई करना है। जैसे आप वेरीफाई करेंगे तो ये दिखाएगा कि इस नाम पे है बंदा जिसकी कॉपी आपको ट्रेड जिसकी कॉपी करनी है। लिंक नाउ पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर एक ऐसे अलर्ट आएगा, इसको ओके कर देना है। तो जैसे ही आप ये सब करेंगे तो जो मास्टर का अकाउंट होगा ना, उसको माई क्लाइंट्स के रिक्वेस्ट के सेक्शन में आपकी रिक्वेस्ट दिखेगी। जैसे ये दिख रहा है कि इस बंदे ने रिक्वेस्ट किया है। जैसे ही आप इसकी रिक्वेस्ट को अप्रूव कर देते हैं तो उसके बाद जो भी ट्रेड आपकी आएगी वो इसके अकाउंट में भी कॉपी हो जाएगी। अगर आप इसको रिजेक्ट करते हैं तो इसकी ट्रेड कॉपी नहीं होगी। तो जो जो जिन जिनको आप अपना ये देंगे की मास्टर की, उनकी रिक्वेस्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगी। अगर आप उनको अप्रूव करते हैं तो वो माई क्लाइंट के सेक्शन में चली जाएगी, यहाँ पर क्लाइंट्स के सेक्शन में चली जाएगी। अगर आप उनको अप्रूव नहीं करते तो वो एज इट इज़ वहाँ पर ही रहेगी। ठीक है, तो ये था कि किस तरीके से आपको इसको ऐड करना है। उसके बाद जो मास्टर होता है, यहाँ पे ये मैंने बताया, इसमें आपने लिंक कर दिया, ये है आपका यूज़र का अकाउंट। यूज़र के अकाउंट में क्या होगा कि जितने भी ट्रेड मास्टर के आएंगे वो सब होंगे यहाँ पर आके कॉपी। इसके अलावा अगर यूज़र चाहता है कि वो खुद से कुछ ट्रेड करना चाहता है, जैसे मान लीजिए, अब मान लीजिए मुझे यहाँ पर ट्रेड करना है एस बी आई के अंदर, मैं यहाँ पे बाय का बटन प्रेस करूँगा, मुझे दो क्वांटिटी करनी है या तीन क्वांटिटी करनी है, मैं यहाँ पे लिखूंगा और उसके बाद में प्लेस ऑर्डर कर दूंगा। तो जैसे ही मैं प्लेस ऑर्डर करूँगा मेरा ऑर्डर प्लेस हो जाएगा और जब मैं यहाँ पर अपनी ऑर्डर बुक में जाके देखूँगा तो ये मुझे दिखाएगा कि ये देखो यहाँ पर आप देख सकते हो कि दो क्वांटिटी तीन क्वांटिटी का ट्रेड हुआ और यहाँ पे ट्रेड बाय लिखा रहा है एल्गोब्रिज, यानी कि इस प्लेटफॉर्म से आपने ट्रेड किया। और जो भी ट्रेड आपके कॉपियर से आएंगे उसका यहाँ पर टैग दिखाएगा कॉपियर, यानी कि वो कॉपियर से ट्रेड हुए हैं और जो आपने खुद से किए हैं वो यहाँ पे एज ए एल्गोब्रिज दिखेंगे। ठीक है, अब आप ट्रेड बुक में जाते हैं, ट्रेड बुक में आप देख सकते हैं यहाँ पर आपने ये मैनुअल ऑर्डर डाले हैं तो यहाँ पर मैनुअल आ रहा है, नहीं तो फिर एल्गोब्रिज आता।
ठीक है। पोजीशंस में जाएंगे, पोजीशंस में आपको ये पोजीशंस दिख रही हैं, ये दो पोजीशंस आपकी पड़ी हुई हैं, ओ एन जी सी की पड़ी हुई है और आपकी एस बी I N की पड़ी हुई है। एस बी I N में आपका सेवेंटी फाइव पैसे का प्रॉफिट हो रहा है और ओ एन जी सी में आपका थर्टी पैसे का लॉस हो रहा है, ठीक है। इस तरीके से आप पोजीशंस भी देख सकते हैं अपनी, और यहाँ पर ट्रेड बुक भी देख सकते हैं, ऑर्डर बुक भी देख सकते हैं, मार्केट वॉच में खुद से ट्रेड भी लगा सकते हैं, ट्रेड कॉपी भी कर सकते हैं। अब आता हूँ मैं ट्रेड कॉपियर की सेटिंग पे। यहाँ पर अगर आप सेटिंग पे जाएंगे तो यहाँ पर आपको अगर सारी की सारी ट्रेड्स कॉपी करनी है तो आप कॉपी ऑल ट्रेड्स पर क्लिक करेंगे। अगर आपको कुछ लिमिटेड ही ट्रेड्स कॉपी करनी है तो आप कॉपी सिलेक्टेड सिंबल्स पे क्लिक करेंगे, ठीक है, और इसको आप बंद कर देंगे। उसके अलावा आप यहाँ पर कौन से कौन से सिंबल में ट्रेड करना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए आप सिर्फ बैंक निफ्टी से रिलेटेड सिंबल्स में ट्रेड करना चाहते हैं, आप चाहते हैं भाई बैंक निफ्टी का जब फ्यूचर आ जाए, चाहे ऑप्शन आ जाए, चाहे कुछ भी आ जाए, उसमें मेरे को ट्रेड करना है, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे बैंक निफ्टी सिलेक्ट कर देंगे, सबसे ऊपर ही आपको बैंक निफ्टी मिल जाएगी। क्वांटिटी कितनी करना चाहते हैं, मान लीजिए आप चाहते हैं कि 25 क्वांटिटी जो यानी एक लॉट ही आपका ट्रेड हो, उसके बाद आपने इसको ऐड कर देना। अब चाहे सामने वाला बंदा जो मास्टर है वो एक लॉट भेजे, चाहे 20 लॉट भेजे, चाहे 50 लॉट भेजे, आपका एक ही लॉट में ट्रेड होगा, ठीक है। या फिर आप इसके अलावा एक और ऑप्शन है कि मान लीजिए आप ये नहीं चाहते, आप चाहते हैं कि आपकी ट्रेड सारी कॉपी हो और एक मल्टीप्लायर में कॉपी हो, यानी कि आप मान लीजिए आप इसको बंद करते हैं सिलेक्टेड सिंबल को, और आप चाहते हैं कि जितना भी मास्टर ट्रेड भेज रहा है उससे डबल ट्रेड होनी चाहिए, तो आप यहाँ पे मल्टीप्लायर टू सेलेक्ट कर दोगे, तो अब क्या है कि जो भी ट्रेड आएगा वो डबल ट्रेड होगा मास्टर का। मतलब अगर मास्टर ने 50 क्वांटिटी भेजी है तो आपकी 100 होगी, मास्टर 100 भेजेगा तो आपकी 200 होगी, इस तरीके से। जैसे अभी मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, ये नीलेश कुशवाहा का अकाउंट, यहाँ पर आपका ये एस बी I N का सिंबल है, ठीक है, एस बी I N का सिंबल है, और मैं एक ट्रेड लगाता हूँ अपने मेन अकाउंट से, ठीक है। ये मेरा मेन अकाउंट है, इसमें मैं गया मार्केट वॉच में और मुझे मान लीजिए ये कॉल की ट्रेड लगानी है अक्टूबर की, तो मैं यहाँ पे कॉल पे गया और मैंने यहाँ पे लिखा 50, मैंने एम आई एस किया और मैंने प्लेस किया ऑर्डर। जब मैं प्लेस करूँगा अब हम देखेंगे नीलेश के अकाउंट में क्या डाला है, ठीक है। ये देखो नीलेश का अकाउंट है, इसकी अब हम इसकी ऑर्डर बुक में जाएंगे, तो जब हम इसकी ऑर्डर बुक में जाएंगे तो हम देखेंगे इसकी क्वांटिटी हंड्रेड गई है, जो कि मैं आपको बता रहा था, क्योंकि हमने उसको मल्टीप्लायर टू दे दिया। तो जैसे हम मल्टीप्लायर टू देंगे तो वो मल्टीप्लायर के हिसाब से जाएगा। अब जैसे यहीं पे ही मैं सेटिंग में जाता हूँ और मैं यहाँ पे इसकी कॉपी ट्रेड की सेटिंग को चेंज करता हूँ और मैं यहाँ पे इसको बंद करता हूँ और मल्टीप्लायर को भी मैं बंद करता हूँ और यहाँ पे मैं निफ्टी लिखता हूँ, ये निफ्टी लिखा मैंने। अब यहाँ पे क्वांटिटी में मैंने लिखा 150, ठीक है, और इसको ऐड कर दिया। अब जब मैं ट्रेड डालूंगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये ट्रेड है। अब यहाँ पे सेम ट्रेड दोबारा डालते हैं, ठीक है। अब मैं यहाँ पे डाला क्वांटिटी 50 अगेन, ठीक है, फिफ्टी क्वांटिटी दिखा रहा है। अब यहाँ पे हम देखते हैं इस अकाउंट में क्या डाला। अब इस अकाउंट में अगर हम ऑर्डर बुक में जाएंगे तो यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा 150, यानी कि जो भी हम सेट करते हैं वो ही क्वांटिटी जाएगा। तो ये फंक्शन है automatic trading करने का कॉपियर के थ्रू, इसमें कि आप अगर मास्टर, अगर आप पोर्टफोलियो मैनेज करते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आप जो ट्रेड करें वो ही ट्रेड आपके फॉलोअर्स की भी हो जाए, तो ये प्लेटफॉर्म आपके लिए है। अगर आप चाहते हैं इस प्लेटफॉर्म का ट्रायल लेना तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर्स मिल जाएंगे। आप हमें दिए हुए नंबर्स पे कॉल कीजिए, हम आपको इसका प्रॉपर डेमोन्स्ट्रेशन देंगे, किस तरीके से प्लेटफॉर्म काम करता है सारा कुछ आपको बताएंगे और आप आराम से आनंद उठा सकते हैं कॉपी ट्रेडिंग का। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।